हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज हम कर रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास के मैथ्स का फिफ्थ चैप्टर पहाड़े और बंटवारे। तो इसमें आज हम कर रहे हैं नेपियर पट्टियों की सहायता से पहाड़े बनाना। तो यहाँ पे इसने बारह और चौदह का पहाड़ा बनाना सिखा रखा है, तो चलो देखते हैं हम कैसे बनाया है। तो यहाँ पे देखो बारह का बनाना है तो ये हमने वन लिख दिया, ये टू लिख दिया, एक और दो लिख दिया, अलग अलग इनके हिस्से बना ले। देखो यहाँ पे पहले एक वर्ग बनाया है, सॉरी आयत बनाई है, है ना, और फिर उसके हिस्से करे, फिर दूसरे की आयत बनाई है उसके हिस्से करे हैं, और ये अलग अलग कलर ले लिया है ताकि तुम्हें समझने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे एक का पहाड़ा हमने लिखा है, इधर जीरो जीरो लिखते चले गए, क्यों? क्योंकि एक के पहाड़े में दस अंकों तक की कोई संख्या ही नहीं आती, ढाई का तो अंक ही नहीं होता, इसलिए यहाँ पे इधर इकाई ढाई के अंक पे हमेशा जीरो आई है और इकाई के पे एक, एक दूनी दो, एक तिया तीन, एक चौक चार, एक पांच पांच, एक छह के छह, एक सात सात, एक आठ आठ, एक निमा नौ और एक ढाई दस। तो ढाई हो गई ना। अब ढाई का आ गया तो ये ढाई का अंक इधर लिख दिया, ये ऊपर की तरफ ढाई का अंक लिखना है और नीचे इकाई का अंक लिखना है। इसी तरह से दो के में दहाई का अंक ऊपर वाले पे लिख दिया, इसमें भी दहाई का अंक है नहीं ना यहाँ तक का, तो जीरो लिखी है। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, दो चौक आठ, दो पांच दस। अब दस में इकाई का अंक तो जीरो है, दस ऐसे लिखते हैं ना हम, तो इकाई का अंक तो जीरो है और दहाई का अंक यहाँ पे है एक, तो इसको हम यहाँ ऊपर लिखेंगे। दो साते चौदह, इकाई का अंक यहाँ लिखा, दहाई का अंक हमने यहाँ ऊपर लिख दिया। फिर दो आठे सोलह, सोलह का इकाई के अंक पे छह है और दहाई का अंक ऊपर वाले पे लिखना है। यानी कि एक जो ये वर्ग अपनी आयत है उसके दो हिस्से किए हैं, तो ऊपर वाले हिस्से पे तो हमें लिखना है दहाई का अंक और नीचे वाले हिस्से पे लिखना है इकाई का अंक। इस तरह से हमने लिख दिया। अब क्या करना है, अब हमें इनको जोड़ना है। किन किन को जोड़ना है, देखो इसके अंदर, इसके अंदर है ये वाला, इसको जोड़ेंगे तो यहाँ क्या है, दो लिख दिया। और दहाई के अंक में इधर तो यहाँ पे देखो इसका दहाई जो बनेगी ये इसके बीच में जो है, इन दोनों इस आयत के बीच में है, इसमें देखो एक इसमें त्रिभुज बन रही है, इधर एक त्रिभुज बन रही है और ये अपने पास आयत बन रही है ना। तो आयत को जोड़ना है एक साथ और त्रिभुज के अलग अलग। तो यहाँ पे त्रिभुज का दो है और आयत का एक में जीरो जोड़ दिया तो एक है ना। और अगले में फिर इस त्रिभुज में देखो क्या है, चार। और इस आयत में ये वाली, ये देखो मैं जहां पे पेंसिल घुमा रही हूं वो देखना है तुम्हें, ये क्या है, दो में एक जोड़ दिया तो दो, चौबीस हो गए। फिर यहां पे त्रिभुज में क्या है, छह, तो ये हमने छह लिख दिया। और इस आयत में क्या है, ये वाला, इसमें तीन में जीरो जोड़ा तीन, तो तीन ही रहेगा। और इधर ये जीरो है, इसको इसलिए हमें नहीं लिखना है। अगर हमारे पास बड़ी संख्या होगी तो उसको हम यहाँ लिखेंगे आगे। अभी आया नहीं है तो मैं नहीं बता रही हूं। अब अगले में क्या है, यहाँ त्रिभुज में क्या है, आठ, तो आठ लिख दिया इकाई के अंक पे। और ऊपर वाली जो त्रिभुज थी और इधर वाली त्रिभुज, यानी कि ये जो एक आयत बनी हुई है ये वाली, इसके इन दोनों को जोड़ना है। चार में जीरो जोड़ दिया चार, तो ये चार लिख दिया। अब यहाँ पे इस त्रिभुज में कितना है, जीरो, और यहाँ पे ये कितना है, जोड़ो, पांच में एक जोड़ दिया छह हो गया। ये त्रिभुज का लिखो, अब दो लिख दिया इकाई के अंक पे, और इन दोनों को जोड़ना है क्योंकि इस आयत में है ये दोनों, है ना भाई, तो छह और एक सात। इसी तरह से ये वाला चार और सात और एक की, एक और सात को जोड़ेंगे तो आठ। यहाँ पे त्रिभुज में छह है और इन दोनों को जोड़ेंगे तो आठ को और एक को नौ। यहाँ पे आठ लिख दिया और नौ और एक दस, ये हो गया अपने पास एक सौ आठ। फिर जीरो और इन दोनों का जोड़, जीरो में दो जोड़ दिए दो, और यहाँ पे अब तक तो जीरो आ रहा था इसलिए हमने नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पे अपने पास इस त्रिभुज में अब एक है तो यहाँ हम एक लिख देंगे सैकड़ा के अंक पे। आया समझ में? चलो थोड़ा और समझ लेते हैं इसको। चौदह का जो बना रखी है इसने पहाड़ा, वो देख लेते हैं हम। तो इधर वही एक लिखा है, इधर चार का पहाड़ा लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब हमें आगे इसने पूरा बनाया नहीं है पहाड़ा, तुम बनाओगे तो देखते हैं। यहाँ पे त्रिभुज में चार है ना, तो चार लिख दिया, और इस आयत में ये बीच के दोनों को जोड़ना होता है बेटा, इसमें एक और जीरो को जोड़ेंगे तो एक। यहाँ पे इसमें त्रिभुज में आठ लिख दिया हमने, आठ, और दो और जीरो को जोड़ेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे भाई, ये जो इस बक्से के अंदर घुस रहे हैं, दो, जीरो में दो जोड़ेंगे तो दो। अब आगे अपने पास यहाँ पे इस त्रिभुज में क्या है, छह, तो यहाँ मैं छह लिखती हूँ, ठीक है। अब किसको जोड़े, इस जो ये जो अपनी आयत बनी है ये वाली, वैसे तो ये चतुर्भुज है लेकिन हम आयत ही समझते हैं। चार और एक पांच। अब क्या लिखूं, जीरो, क्योंकि इस त्रिभुज में ये जीरो है, और इसको अब हम जोड़ेंगे इस बॉक्स वाले को, पांच और दो सात। यहाँ पे इसको अकेले हुए अलग अलग रंग की पट्टियां इसीलिए बनाई है ताकि तुम्हें ध्यान रहे कि एक रंग की पट्टी का ही जोड़ करना है। तो यहाँ पे लिखा हमने चार, और ये छह और दो को जोड़ेंगे क्योंकि ये इसमें है ना, इस बॉक्स के अंदर है ये, तो यहाँ छह और चार, छह और दो आठ, यहाँ पे आठ हो गए एक एक अंक, तो इन दोनों का जोड़ सात और दो का नौ।
इकाई का अंक पे क्या लिखूं? जो इस त्रिभुज में है दो, और ये वाला आठ और तीन ग्यारह, ये छह और नौ और तीन बारह। यहाँ पे कितना है? जीरो। और किन किन का जोड़ करोगे? जीरो का और चार का, चार। बेटा ये ध्यान रखना है, एक रंग के है ना वो तुम्हारे, उन्हीं को करना है, कभी ऊपर वाले रंग तक चले जाओ। आ गया ना समझ में कैसे करोगे? कुछ तो आया होगा। हाँ, अब ये कह रहे हैं कि इसी प्रकार से आप भी ग्यारह, तेरह और पंद्रह के पहाड़े बनाएं। तो चलो हम तेरह का बनाते हैं। तो तेरह के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इधर तो हम लिखेंगे एक और इधर लिखेंगे तीन। तो देखते हैं तीन तीन का जब हम पहाड़ा लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, जीरो तीन लिखेंगे ना, तो जीरो तो यहाँ ऊपर आएगा, तीन इधर आएगा, और तीन दूनी छह, तो यहाँ पे जीरो क्योंकि ढाई पे कुछ भी नहीं है। तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तो इकाई का अंक तो यहाँ लिख दिया, दहाई का हमने यहाँ लिखा है। तीन पांचे पंद्रह, पांच और एक, तीन छिक अठारह, तो यहाँ पे आठ और एक, और अब तीन साते इक्कीस, इक्कीस में इकाई के अंक पे क्या है, एक है, और दहाई का अंक क्या है, दो। तीन साते इक्कीस, तीन आठे चौबीस, तो यहाँ पे चार और दहाई का अंक ऊपर। तीन निम सताईस, तो यहाँ पे सात और यहाँ हो गया दो ढाई की जगह पे, और तीन ढाई तीस, तो तीस में इकाई का अंक क्या है, जीरो, तो और ढाई का तीन, ये हमने इधर लिख दिया। अब हम यहाँ पे एक का लिखेंगे, एक एक कम एक, तो जीरो आएगा, एक दूनी दो, यहाँ भी जीरो, एक तिया तीन, जीरो, क्योंकि ढाई का अंक यहाँ पे कुछ है ही नहीं ना, इसीलिए हम जीरो लिख रहे हैं बेटा। और एक चौक चार, एक पांचे पांच, एक छिका छह, एक साते सात, एक आठे आठ, एक निम्मा नौ और एक ढाई दस। तो अब ये तुम्हें ध्यान रखना है कि ये यहाँ पे इसमें इकाई के अंक पे एक है और ढाई के अंक पे दस, क्योंकि दस जब हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ऐसे, तो इकाई का अंक जीरो रहेगा, दहाई का अंक एक रहेगा, तो ये एक ऊपर जाएगा, जीरो नीचे आएगा। अब इससे हम कैसे बनाएंगे अपना पहाड़ा वो देखते हैं, अपना टेबल कैसे बना लेते हैं हम। जोड़ेंगे, अब किस किस को जोड़ोगे, तो पहले तो मैंने तुम्हें बताया था कि ये वाली जो ट्रायंगल है इसको जोड़ेंगे, तो इसका क्या लिखेंगे हम, तीन लिख दिया है इसका, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, ठीक है। और अब किन किन का जोड़ करोगे, तो मैंने बताया था तुम्हें कि ये जो हमारे पास आयत बनी हुई है इसका जोड़ करेंगे, इसके अंदर जो है बॉक्स एक ही लेना है, तीसरे बॉक्स तक हमें नहीं जाना है, यही बॉक्स लेना है। एक और जीरो को एक, तो तेरह कम तेरह। अब इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे त्रिभुज में जो बना हुआ है छह इकाई का अंक पे, और इनको जोड़ो दो और जीरो दो। फिर नौ ऐसे लिख देंगे, तीन की और जीरो का जोड़ करेंगे तो तीन। उसके बाद दो लिख देंगे हम। और यहाँ पे इस बॉक्स में अब क्या है, इसमें चार और एक पांच। यहाँ पे भाई पांच तो हम लिखेंगे इकाई के अंक पे, और इन दोनों का हम जोड़ करेंगे। यहाँ ऊपर तक नहीं जाना है, सिर्फ इस बॉक्स वाले को ही लेना है हमें। कभी ऊपर वाला दो भी इसी में जोड़ दो, ये इस वाला, तो पांच और एक छह, आठ। और इसमें क्या क्या जोड़ोगे, ये आठ लिया है तो छह और एक सात। अब यहाँ पे इकाई के अंक पे क्या है, एक, और इसी के बॉक्स में क्या है, सात और दो नौ। यहाँ पे चार और दो और आठ दस, तो हो गए एक सौ चार। अब यहाँ पे भाई इकाई के अंक पे क्या लिखे, जो इस त्रिभुज में है सात, और इन दोनों का जोड़ करेंगे नौ और दो का, क्योंकि इस बॉक्स यहां तक है, ये बॉक्स आगे तक नहीं है। नौ और दो ग्यारह, और यहाँ पे इकाई के अंक पे जीरो, और जीरो और तीन, तीन में जी जोड़ दिया तो तीन, और ये अपने पास अकेली एक त्रिभुज है तो यहाँ पे तीन, तो आ गया एक सौ तीस। तो अब देखो तेरह कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौके बावन, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिक अठहत्तर, तेरह साते इक्यानवे, तेरह आठ एक सौ चार, तेरह नहीं में एक सौ सत्रह, तेरह दाई एक सौ तीस। तेरह का पहाड़ा हो गया ना। आपको सिर्फ तीन का पहाड़ा याद होना चाहिए, एक का तो कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। एक से लेकर दस तक की काउंटिंग ही होती है, तो तीन के पहाड़े से ही हमने तेरह का पहाड़ा बना दिया है। ठीक है, इसी तरह से आप ये ग्यारह का और पंद्रह का बना लेना। बना लोगे ना? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.